नमस्कार, स्वागत है आपका MP Tak पर। मैं हूं रवीश पाल सिंह। मध्य प्रदेश में दो विधानसभा सीटों पर उपचुनाव संभावित है। पहली सीट है बुधनी विधानसभा सीट, जहां से पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान लगातार विधायक थे, अब वो इस्तीफा देकर के केंद्र में मंत्री बन चुके हैं। दूसरी सीट है श्योपुर जिले की विजयपुर विधानसभा सीट। यहां पर भी उपचुनाव संभावित है, क्योंकि यहां से Congress से जो जीते थे रामनिवास रावत और जीत के विधायक बने थे, उन्होंने लोकसभा चुनाव से ठीक पहले इस्तीफा देकर भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ले ली। ऐसे में अब इस सीट पर भी, क्योंकि ये सीट भी रिक्त हो चुकी है विधानसभा में, यहां पर भी उपचुनाव होना है। लेकिन बीजेपी ने एक तरीके से एक ऐसा दांव चला है मोहन यादव सरकार ने और भारतीय जनता पार्टी ने कि बीजेपी के लिए इन दोनों विधानसभा सीटों पर जो चिंता की सबसे बड़ी सीट बनी हुई थी विजयपुर विधानसभा सीट, वहां पर अपनी राह आसान कर ली है भाजपा ने और रामनिवास रावत को एक राहत की सांस मिली होगी भाजपा के एक नए कदम के बाद। दरअसल विजयपुर विधानसभा सीट से पूर्व विधायक भाजपा के सीताराम आदिवासी को मोहन यादव सरकार ने सहरिया विकास प्राधिकरण का उपाध्यक्ष बना दिया है। इसके साथ ही उन्होंने आगामी विधानसभा उपचुनाव से एक तरीके से अपने कदम पीछे खींच लिए हैं। आपको बता दें कि भले ही अभी विधानसभा की तारीखों का, उपचुनाव की तारीखों का ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन माना जा रहा है कि जल्द ही इन दोनों सीटों पर, क्योंकि ये रिक्त हो चुकी है काफी समय पहले, यहां पर विधानसभा के उपचुनाव होंगे। विजयपुर विधानसभा सीट से रामनिवास रावत ही भाजपा के प्रत्याशी होने वाले हैं, ये भी तय था। लेकिन बीजेपी के सामने और रामनिवास रावत के सामने सबसे बड़ी चुनौती थी बीजेपी के ही पूर्व विधायक सीताराम आदिवासी, जो कि रामनिवास रावत को Congress से भाजपा में लाने के बाद से ही एक तरीके से बगावती सुर दिखा रहे थे। सीताराम आदिवासी ये कई मर्तबा कह चुके थे कि विधानसभा उपचुनाव वो लड़ेंगे। उन्होंने ये नहीं कहा था कि वो किस पार्टी से लड़ेंगे, लेकिन इसने भाजपा को पसोपेश में डाल दिया था, क्योंकि भाजपा तो रामनिवास रावत को वहीं से चुनाव लड़ाने के मूड में है ही, और लगभग शत प्रतिशत ये मान के चला जाए कि रामनिवास रावत ही विजयपुर विधानसभा सीट से बीजेपी के उम्मीदवार होंगे उपचुनाव में। फिलहाल वो मोहन यादव सरकार में वन मंत्री भी हैं। ऐसे में बीजेपी जाहिर सी बात है वहां पर उन्हीं को टिकट देती, लेकिन चुनौती थी कि सीताराम आदिवासी का फिर क्या होता, और अगर सीताराम आदिवासी को अपना राजनीतिक भविष्य अंधेरे में जाता दिखता तो जाहिर सी बात है वो बगावत कर सकते थे। एक बड़ा चेहरा भी है, भाजपा के पूर्व विधायक भी, और उनका अच्छा खासा वहां पे वोट बैंक भी है। इसीलिए बीजेपी के सामने ये एक बड़ी दुविधा थी। दूसरी तरफ गाहे बगाहे ये खबरें भी आ रही थी कि रामनिवास रावत के सामने जब कभी भी उपचुनाव होंगे विजयपुर विधानसभा में, तो वहां पर Congress सीताराम आदिवासी पर डोरे डाल करके उन्हें Congress से टिकट दिलवा देती। अगर ऐसा होता तो फिर यहां पर बीजेपी के लिए बड़ी मुश्किल खड़ी हो जाती। लेकिन अब मंगलवार को मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव से मुलाकात के बाद बीजेपी के पूर्व विधायक सीताराम आदिवासी को राज्य मंत्री दर्जा प्राप्त एक तरीके से पद दे दिया गया है, सहरिया विकास प्राधिकरण का उपाध्यक्ष बना करके, और इसके साथ ही उन्होंने चुनावी ताल ठोकने से इनकार कर दिया है। जाहिर सी बात है, इससे भाजपा ने राहत की सांस तो ली, लेकिन उससे कहीं ज्यादा राहत की सांस रामनिवास रावत ने ली है। हालांकि रामनिवास रावत और सीताराम आदिवासी दोनों ही चंबल की राजनीति का एक बड़ा चेहरा है, लेकिन बात जब विजयपुर विधानसभा सीट की आती है तो यहां पर एक बड़ा आदिवासी वोट बैंक भी है जो सीताराम आदिवासी के साथ जाता। ऐसे में भाजपा के सामने अब मुश्किलें खड़ी हो सकती थी, लेकिन माना जा रहा है कि बीजेपी ने अब सीताराम आदिवासी को सहरिया विकास प्राधिकरण का उपाध्यक्ष बनवा करके कहीं ना कहीं आगामी उपचुनाव में अपनी जीत की राह पहले से कहीं ज्यादा आसान कर ली है। वहीं दूसरी तरफ Congress के सामने अब मुश्किल ये खड़ी हो गई है कि जिस सीताराम आदिवासी पर वो डोरे डाल रही थी रामनिवास रावत के सामने चुनाव लड़वाने के लिए, अब वो उनकी विकल्प के तौर पर किसे वहां पर अपना संभावित प्रत्याशी मानती है या फिर किसे वहां से आगामी विधानसभा उपचुनाव में टिकट देती है।